हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। दोस्तों, अगर आप भी किसी को अपने मोबाइल फ़ोन से ब्लॉक कर दिए थे, ब्लॉक करने के बाद आप लोग चेक करना चाहते हैं कि आप आपको वो कॉल किया है या नहीं किया है, ब्लॉक करने के बाद वो आपको कितने बार कॉल किए हैं और कितने कितने बजे आपको कॉल किए हैं, वो कैसे आप लोग चेक कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको सिंपल यहाँ पर कॉल वाला ऑप्शन दिखा दिया जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर देखिएगा तो बहुत सारे मोबाइल फ़ोन में क्या होता है, यहीं पर आप लोग को दिखा दिया जाएगा Block Number में यहाँ पर आपका ब्लॉक का साइन रहेगा और यहाँ पर दिखा दिया जाएगा कि ये Block Number, इस नंबर से आपका कॉल आ रहा है, कॉल आया था, यहीं पर आपको दिखा दिया जाएगा। लेकिन बहुत सारे मोबाइल फ़ोन में यहाँ पर नहीं दिखाता है, सभी मोबाइल फ़ोन का अलग अलग काम करने का सिस्टम है। बहुत सारे मोबाइल फ़ोन में यहीं पर दिखा दिया जाता है, जैसे रियलमी का मोबाइल आपके पास है, ओप्पो का मोबाइल फ़ोन है या आपका मोटोरोला का मोबाइल फ़ोन है, तो यहीं पर आप लोग को दिखा दिया जाएगा कि आप लोग का कॉल आ गया है, Block Number Se Call Aaya था, यहाँ पर आपको ये दिखाएगा और नोटिफिकेशन पैनल भी, पैनल, पैनल में भी आपको दिखाता है। वहीं अगर आप लोग के मोबाइल फ़ोन में यहाँ पर नहीं दिखाता है तो यहाँ पर आपको थ्री डॉट का ऑप्शन दिखाता है, आप इस पर क्लिक कीजिएगा, सेटिंग में जाइएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाता है, देखिएगा तो यहाँ पर आपको Block Number का, Block Number का आपको इस पर क्लिक करना है और जितने नंबर आप ब्लॉक किए होंगे यहाँ पर आपको ये दिखाएगा। जैसे मान लीजिए मैं इस नंबर को ब्लॉक किया हूँ, इसका मैं अगर आप लोग देख, मैं देखना चाहता हूँ कि यार इस, इस नंबर से कितने बार कॉल आया है, तो सिंपल इसे आपको टिक मार्क का ऑप्शन दिखाता है, कट करने का, आप कट कर दीजिए, इसे अनब्लॉक कर दीजिए। जैसे आप लोग इसे अनब्लॉक कर दीजिएगा तो यहाँ पर फिर से चेक कीजिएगा तो यहाँ पर आपका वो दिखा दिया जाएगा कि इस नंबर से पास्ट में कॉल आया था। तो यही एक ऑप्शन है, उसके बाद कोई ऑप्शन है नहीं। एक बार इसे आप अनब्लॉक करके देख लीजिए कि कॉल यहाँ पर इस तरीके से आया है या नहीं आया है। आया है तो ठीक है, आपको दिखा दिया जाएगा। अगर आप लोग का नहीं दिखाता है तो मतलब समझ जाइए आपको कॉल उधर से नहीं किया गया है। तो ये दो ऑप्शन है, अदर बहुत सारे मोबाइल फ़ोन में यही दिखा दिया जाता है ऑटोमेटिक। उसके बाद अगर आप लोग को नहीं दिखाता है तो इस प्रोसेस से आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद देखने के बाद फिर से आप लोग ब्लॉक कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, सामने वाले को पता भी नहीं चलेगा। तो ये है पूरा प्रोसेस, I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो आज की इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं और इसी तरीके के अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।